हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका अपने YouTube channel high education zone में। मैं हूं राज दोस्तों। जैसे कि दोस्तों हमारी सीरीज चल रही थी हरियाणा डिस्ट्रिक्ट वाइज के बारे में, तो दोस्तों फाइव डिस्ट्रिक्ट हमने अपलोड कर दिए हैं। वो वीडियो आपने नहीं देखी तो फुल एक्सप्लेनेशन के साथ जो है हमारे प्लेलिस्ट में मौजूद है, वहाँ से आप वो देख सकते हो। तो दोस्तों आज हरियाणा का सबसे बेहतरीन जिला पानीपत के बारे में डिटेल से डिस्कशन इस वीडियो में हम करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन दोस्तों वैसे देखा जाए तो पानीपत से पूछे जाते हैं। तो जैसे दोस्तों इसके मोस्ट मोस्ट मैंने पॉइंट स्क्रीन पे दिखाए हैं, तो इनके बारे में दोस्तों ज़्यादातर एग्जाम में क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। तो दोस्तों हम कंप्लीट पानीपत को, जिससे बहुत सारी बुक्स का निचोड़ निकाल के जो है वीडियो बनाई है, शायद इसके बाद पानीपत में और कुछ नहीं बचता। तो दोस्तों अगर कुछ पॉइंट जो है रह जाते हैं पानीपत से जुड़े हुए, तो वो आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा, ताकि सभी को पता चलता रहे और हमें भी पता चले। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम बर्बाद किए शुरू करते हैं हम पानीपत डिस्ट्रिक्ट के बारे में। तो सबसे पहले दोस्तों इसकी स्थापना जो है ये जिला बना था उसकी हम बात कर लेते हैं। तो एक नवंबर जो है 1989 को ये जिला जो है बना था। तो दोस्तों इसके साथ ही तीन जिले एक्स्ट्रा और बने थे, वो आप हमें कमेंट में जरूर बताओगे। और पानीपत दोस्तों किस डिवीजन में आता है, किस मंडल में आता है, वो भी आप कमेंट करके जरूर बताओगे। स्टार्टिंग से ही ये दो क्वेश्चन आपके लिए हो जाते हैं। उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं उपमंडल की। तो उपमंडल की हम बात करें दोस्तों पानीपत व समालखा इसके उपमंडल है। तहसील की बात करें पानीपत, समालखा, बपोली और इसराना इसकी क्या है दोस्तों तहसील है। वैसे दोस्तों तहसील और उपमंडल में से क्वेश्चन नहीं पूछे जा सकते, लेकिन अभी एग्जाम का लेवल बहुत ज़्यादा हार्ड होने वाला है तो क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं। दोस्तों उप तहसील की बात करें तो मतलोडा इसका हो जाएगा। खंड बात करें दोस्तों, क्योंकि ये एक टाइप से सिटी हो जाती है छोटी छोटी, लेकिन ये सिटी किस जिले में है वो भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि सिटी से रिलेटेड भी क्वेश्चन कई बार पूछ लिए जाते हैं। जैसे बहादुरगढ़ और बल्लभगढ़ प्रसिद्ध शहर किस जिले में है, वो क्वेश्चन पूछे गए थे। दोस्तों पानीपत, इसराना, मतलोडा, समालखा और सनौली और बपोली दोस्तों ये इतने जो है इसके खंड हो जाए हो जाते हैं। दोस्तों इसकी क्षेत्रफल जो है पूछा जा सकता है, क्योंकि यहाँ इंडस्ट्रियल एरिया थोड़ा सा ज़्यादा विकसित है, तो इसका क्षेत्रफल है बारह अड़सठ वर्ग किलोमीटर। यहाँ दोस्तों जनसंख्या घनत्व पूछा जा सकता है इंडस्ट्रियल एरिया होने के कारण, तो दो नौ सौ इक्यावन व्यक्ति पर प्रति वर्ग किलोमीटर में जो है यहाँ पे रहते हैं। ये दोस्तों इसका हो जाता है घनत्व। बात कर लेते हैं दोस्तों पानीपत के नामकरण की। तो दोस्तों इसका नाम कैसे पड़ा? महाभारत युद्ध के समय जिन गांवों को पांडवों ने दुर्योधन से मांगा था उनमें पर्णप्रस्थ भी शामिल था। यानी दोस्तों पहले नाम क्या था? पर्णप्रस्थ, ठीक है, पर्णप्रस्थ, स्वर्णप्रस्थ, इंद्रप्रस्थ, ये पांच प्रस्थ थे दोस्तों जो बहुत प्रसिद्ध थे दुर्योधन के समय। बाद में इसको पानीपत के नाम से जो है जाने जाने लगा। अलग से जिला बनने से पहले पानीपत करनाल जिले का एक भाग था और स्वतंत्र जिले के रूप में पानीपत का गठन एक नवंबर नाइनटीन एटी नाइन को जो हो गया था। तो दोस्तों क्वेश्चन ये भी पूछा जा सकता है कि पानीपत जो था वो पहले किस जिले का भाग था? तो दोस्तों ये था करनाल का। ये सारे के सारे दोस्तों पहले किस जिले का भाग था जरूर कवर कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन बहुत डिटेल और बारीकी से पूछे जाने वाले हैं। और दोस्तों एक मंडल से पहले मंडल, पहले मंडल, ठीक है, जैसे कुरुक्षेत्र पहले किस मंडल में था, अब किस मंडल में है, नूंह मेवात पहले किस मंडल में था, अब किस मंडल में, ऐसे क्वेश्चन भी दोस्तों जरूर कवर कर लीजिए। ये नहीं है कि अब मंडल के अंदर जो डिस्ट्रिक्ट आते हैं वो आपको याद है, लेकिन पहले किस मंडल में था वो आपको नहीं याद है, तो वहां से भी क्वेश्चन जरूर उठेगा। चलिए थोड़ा सा दोस्तों और आगे की तरफ बढ़ लेते हैं। वैसे दोस्तों पानीपत की ऐतिहासिक तीन लड़ाइयाँ जो है वो मानी जाती है। जैसे कि दोस्तों पानीपत के प्रथम युद्ध या पानीपत की प्रथम लड़ाई की अगर हम बात करें तो सन 1526 ईस्वी में इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच लड़ाई हुई थी, जिसके परिणाम स्वरूप भारत में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी थी। इसमें दोस्तों कौन जीता था मैं नहीं बता रहा, आपको कमेंट में बताना है, इसलिए मैंने स्पेशली ये लाइन नहीं डाली है कि पानीपत के प्रथम युद्ध जो पंद्रह में हुआ था उसमें कौन जीता था और कौन हारा था। बात कर लेते हैं दोस्तों दूसरे युद्ध में। पानीपत के दूसरे युद्ध की बात करें तो दोस्तों पंद्रह सौ छप्पन में अकबर और रेवाड़ी के हेमचंद्र उर्फ हेमू के मध्य लड़ाई हुई थी। तो दोस्तों इसमें भी मैंने नहीं डाला है कि कौन जीता है, क्योंकि ये वर्बली से क्वेश्चन है, इसलिए मैंने इसमें नहीं लिखा है। आपकी कितनी तैयारी है आप हमें जरूर बताओगे कमेंट के अंदर। ठीक है दोस्तों, वैसे पंद्रह सौ छब्बीस और उसके बाद छप्पन और उसके बाद सत्रह सौ इकसठ, ये एक सीरीज बन जाती है दोस्तों पानीपत की, छब्बीस छप्पन इकसठ, जरूर याद कर लीजिए। अब बढ़ लेते हैं दोस्तों तीसरे युद्ध की तरफ। तीसरे युद्ध की अगर बात करें दोस्तों तो पानीपत का तीसरा युद्ध सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली और सरदार सदाशिवराव भाऊ के मध्य लड़ाई हुई थी, जिनमें मराठों की करारी हार ने भारत में ब्रिटिश साम्राज्य की नींव को मजबूत कर दिया था। क्वेश्चन पूछा जा सकता है ब्रिटिश साम्राज्य की नींव मजबूत कैसे हुई थी और कब हुई थी। दोस्तों पानीपत के तीस तृतीय युद्ध के बारे में जो है इसके बारे में कहा जा सकता है। तो दोस्तों एक क्वेश्चन तो आपको ये बताना ही है कि पहले दोनों युद्धों में कौन जीता था, और एक क्वेश्चन वो भी बताना है दोस्तों आपको पहली बार तोपखाना का जो प्रयोग किया गया था वो किसमें, कौन से युद्ध में किया गया था, प्रथम, द्वितीय या तृतीय। ठीक है दोस्तों, तीन क्वेश्चन स्पेशली मैंने आपके लिए डाले हैं, अगर नहीं बताओगे तो हमें कमेंट में बताना पड़ेगा, जिसको हम पिन कर देंगे। आगे बात कर लेते हैं दोस्तों पानीपत के प्रथम जो प्रमुख उद्योग है, उद्योग दोनों दोस्तों यानी इंडस्ट्रियल एरिया पानीपत जो है बहुत ज़्यादा तेज गति से विकसित होता जा रहा है, तो उसमें से क्वेश्चन जरूर उठेंगे। ठीक है, पानीपत से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, या तो पूछे जाते हैं मकबरे मस्जिद मजार से, या पूछे जाते हैं दोस्तों इंडस्ट्रियल एरिया से, यानी औद्योगिक जितने भी उद्योग क्षेत्र है वहां से उठते हैं। तो दोस्तों बात कर लेते हैं सबसे पहले नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड से। इसकी क्षमता दोस्तों तेईस दो लाख छत्तीस हजार है टन प्रति वर्ष है। इसकी स्थापना 1979 में की गई थी। यह मुख्य रूप से नाइट्रोजन उर्वरक का उत्पादन होता है। इसने इसमें गैस का उत्पादन 23 मार्च 2013 से शुरू हुआ था, यानी गैस की अगर बात करें तो हम 23 मार्च 2013 से इसमें शुरू हो गया था। ये हो जाता है दोस्तों हमारा नेशनल फर्टिलाइजर लिमिटेड। दोस्तों बारीकी से हमें पढ़ने की सख्त जरूरत जो है इस ये जो हाल ही में एग्जाम है उनके लिए जरूरी है। जितना आप बारीकी से पढ़ोगे उतना ही आपकी अच्छी तैयारी होगी और इतने उतने ही अच्छे क्वेश्चन आप जो है सॉल्व करके आओगे। तो दोस्तों नेक्स्ट बात कर लेते हैं कैपिटल विद्युत संयंत्र की। तो दोस्तों यह पानीपत में विद्युत सप्लाई के उतार चढ़ाव में उर्वरक संयंत्र को बचाने के लिए 111 करोड़ की लागत से बनाया गया है। क्या दोस्तों कैपिटल विद्युत संयंत्र, कैप्टिव विद्युत संयंत्र भी इसको शॉर्टकट में बोला जाता है। क्या बोला जाता है? कैप्टिव विद्युत संयंत्र। आगे बात कर लेते हैं तो दोस्तों यूरिया संयंत्र की। यूरिया संयंत्र भी दोस्तों जो है यहाँ का काफ़ी फेमस है, काफ़ी प्रसिद्ध है। इसकी क्षमता 550 टन प्रतिदिन है, यानी पाँच पचास टन प्रतिदिन जो है इसका उत्पादन होता है। यह फील्ड यूरिया का उत्पादन करता है, यानी यूरिया खाद से जुड़े हुए क्वेश्चन भी पानीपत से पूछे जा सकते हैं। बढ़-, बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट है हमारा कृत्रिम रबड़ संयंत्र। एकमात्र कृत्रिम रबड़ संयंत्र हरियाणा के अंदर कहाँ स्थापित है? पानीपत के अंदर। यह संयंत्र जापान और ताइवान के सहयोग से लगाया गया। इस संयंत्र में एफ बी आर कृत्रिम रबड़ का उत्पादन किया जाता है। किसका दोस्तों? एफ बी आर कृत्रिम रबड़ का उत्पादन। क्वेश्चन पूछा जा सकता है, एफ बी आर कृत्रिम रबड़ का उत्पादन जो है, अ, कहाँ किया जाता है, या ये, अ, इंडस्ट्रियल एरिया जो है कहाँ है? तो यह पानीपत के अंदर है। जैसे दोस्तों गुड डियर के जो है, अ, रबड़ टायर पूछे गए थे एक, एक एग्जाम में, ठीक है, वो क्वेश्चन आपको जरूर बताना है हमारे कमेंट के अंदर। चलिए पानीपत तापीय विद्युत के अंदर की अगर हम बात करें तो दोस्तों पानीपत के आसान गांव में स्थित है। इसका नाम चौधरी देवीलाल विद्युत थर्मल प्लांट है, जिसकी क्षमता 80 मेगावाट है। कितनी दोस्तों? 80 मेगावाट। पानीपत तापीय विद्युत केंद्र की अगर हम बात करें तो। अब बढ़ लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे की तरफ, तेल शोधक कारखाने। और तेल शोधक कारखाने दोस्तों हमारे पानीपत के बहुत ज़्यादा मशहूर है। रिफाइनरी जो ऑयल है, यहाँ बड़ी बड़ी जो फैक्ट्रियाँ लगाई गई है रिफाइनरी से रिलेटेड, तेल शोधक कारखाने से रिलेटेड। यह एशिया का दूसरा सबसे बड़ा तेल रिफाइनरी कारखाना है, यानी दोस्तों एशिया, और एशिया का आप अंदाज़ा लगा सकते हो कितना बड़ा हो जाता है। तो दोस्तों दूसरे नंबर पर हमारी हम पानीपत की तेल रिफाइनरी कारखाना जो है वो आता है। इसकी क्षमता दोस्तों 15 मिलियन टन प्रति वर्ष है, यानी 15 मिलियन टन प्रति वर्ष का उत्पादन जो है इसे रिफाइनरी से हो जाता है। यह देश का सबसे आधुनिक व बड़ा तेल कारखाना है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन कंपनी द्वारा संचालित जो है इसको किया जाता है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन, ये टॉपिक जो है तेल शोधक कारखाना सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट में आप जरूर ले लीजिएगा, क्योंकि इसमें से क्वेश्चन हो सकता है लाजमी पूछा जाए। तो दोस्तों हल्के फुल्के हम बात कर लेते हैं पानीपत से जुड़े मेलों की, क्योंकि मेले से जुड़े हुए क्वेश्चन ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। मेले, मस्जिद, मकबरे, मजार और दोस्तों यहाँ का इंडस्ट्रियल एरिया, तीनों टॉपिक जो है बहुत अच्छे से कवर कर लीजिए। सबसे पहले दोस्तों पथरी माता का मेला, बात कर रहे हैं पथरी माता का मेले की। और पथरी दोस्तों कब निकलती है हमारे पेट में से? जब हम पानी ज़्यादा पीते हैं तो पथरी निकल जाती है पेट से। तो ऐसे हम कर सकते हैं, पाथरी माता का मेला लगता है, ये पाथरी है दोस्तों, ठीक है, वैसे रियल में ये है पाथरी, ठीक है, पाथरी माता का मेला लगता है हमारा पानीपत के अंदर। उसके बाद दोस्तों शिवरात्रि का मेला ये लगता है दोस्तों भादट में। उसके बाद है कलंदर, कलंदर के अंदर दोस्तों मत पढ़ेंगे अंदर, और अंदर किसके? पानी के, पानी के अंदर, ठीक है, पानी के अंदर पथरी निकालने के कुछ गुण होते हैं। या दोस्तों पथरी निकालनी है तो आप शिवरात्रि के मेले में भी जा सकते हो। तो रमजान के महीने में कलंदर के मजार का मेला भी दोस्तों लगता है। इसके बाद है दोस्तों माता का मेला, माता का मेला भी दोस्तों कहाँ लगता है? भादर के अंदर लगता है। उसके बाद दोस्तों हमारा लास्ट अगर हम मेले की बात करें तो श्याम जी का मेला जो है वो पानीपत के अंदर लगता है। तो ये दोस्तों हमारे मुख्य रूप से मेले हो जाते हैं पानीपत से जुड़े हुए, जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है लेकिन पूछे जा चुके हैं, ठीक है। इनमें श्याम जी का मेला और पथरी पाथरी माता का मेला और दोस्तों कलंदर की मजार का मेला, ये तीनों तो क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं। बढ़ लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे की तरफ।
हम बात कर रहे हैं जो पानीपत के मुख्य पर्यटन स्थल है, क्योंकि पर्यटन स्थल से ज़्यादा रिलेटेड क्वेश्चन जो है इसमें बनते हैं, क्योंकि पर्यटन स्थल के साथ साथ हमारे मकबरे मस्जिद मज़ार है वो भी इसके अंदर दोस्तों ऐड हो जाते हैं। तो ये बहुत सारी सुविधाएँ जो है पानीपत के अंदर बन जाती है और बहुत सारे लोग इनको देखने के लिए आते हैं। तो सबसे बात कर लेते हैं हम स्काई लार्क की। तो पानीपत नगर में जीटी रोड पर स्काई लार्क कॉम्प्लेक्स स्थित है। हरियाणा टूरिज्म विभाग द्वारा संचालित इस रेस्टोरेंट में सभी सुविधाएँ उपलब्ध करवाई जाती है। तो ये दोस्तों हमारा हो जाता है स्काई लार्क। इसकी लगभग उन्नीस सौ छिहत्तर के लगभग दोस्तों इसकी स्थापना जो है वो की गई थी। अब बढ़ लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे की तरफ, काबुली बाग। और काबुली बाग को कौन नहीं जानता है। काबुली बाग जो पानीपत के प्रथम युद्ध के बाद बाबर ने जो है लगवाया था या बनवाया था, देखने योग्य जगह है। और यह बाबर ने पानीपत की प्रथम लड़ाई में इब्राहिम लोदी पर विजय की यादगार में, इब्राहिम लोदी की विजय की यादगार में बनवाया था। तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन उठने के ज़्यादा चांसेस है, जरूर अच्छे से डिटेल से कवर कर लीजिए। बात कर लेते हैं दोस्तों सलारगंज गेट। जो सलारगंज गेट है दोस्तों उसके बारे में भी क्वेश्चन काफी बार रिपीट होते देखे गए हैं। पानीपत नगर के मध्य स्थित त्रिपोलीय दरवाजा प्राचीन आबादी का प्रवेश द्वार है। प्राचीन वास्तुकला उत्कृष्ट नमूना कहलाने वाला यह दरवाजा नवाब सलारगंज गेट के नाम से प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये नवाब सलारगंज गेट के नाम से भी प्रसिद्ध है, इसमें भी हमें कंफ्यूज होने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि ये कहाँ है, पानीपत के अंदर भी स्थित है। इसके अलावा दोस्तों हमारे जैसे बात करूँ मैं शिवाजी स्टेडियम की, गुलाब के फूल की, अमोनिया प्लांट की, इनाम अली कलंदर मजार की, आध्यात्मिक संग्रहालय की, ब्लू जे पर्यटन स्थल की, बहुत सारे जो हमारे पर्यटन स्थल है वो हमारे पानीपत के अंदर स्थित है, जिसको हम वन बाय वन कवर जो है करते चलेंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों हम किसकी, काला अम्ब की। और काला अम्ब दोस्तों जो हमारा तीसरे युद्ध के साथ जुड़ा हुआ बहुत ही प्रसिद्ध स्थान है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं। काला अम्ब में सन सत्रह सौ इकसठ में पानीपत का तीसरा युद्ध अफगान सरदार अहमद शाह अब्दाली और मराठा सरदार सदाशिव राव भाऊ के मध्य हुआ था। इस युद्ध में मराठों की पराजय हुई। इस स्थान पर हरियाणा सरकार ने वार हीरोज मेमोरियल विकसित किया है। यहाँ संग्रहालय की स्थापना भी की गई है। दोस्तों दो चीजें यहाँ पे मोस्ट इंपोर्टेंट से उठ जाती है, वार हीरोज मेमोरियल और संग्रहालय की स्थापना यहाँ पर की जा, की जा रही है। तो ये दोस्तों हो जाता है हमारा काला अम्ब। काला अम्ब क्वेश्चन पूछा गया था एग्जाम में किस युद्ध से जुड़ा हुआ है, तो ये पानीपत के तीसरे युद्ध से जुड़ा हुआ है, जो किस किस के बीच हुआ था, अहमद शाह अब्दाली और मराठाओं के बीच। मराठाओं का नाम की अगर सरदार की बात करें तो सदाशिव राव भाऊ हो जाता है। अब बढ़ लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे की तरफ। आगे दोस्तों हमारा सदाशिव शनिधाम, सदाशिव शनिधाम, शिव सद, सिद्ध शिव, ये दोस्तों सिद्ध शिव है। सिद्ध शिव शनिधाम श्रद्धालुओं को धार्मिक एकता के रूबरू करवाता है। आसपास के क्षेत्रों में शनिधाम को दादा पोता, यानी दोस्तों ये एक और मंदिर हो जाता है, दादा पोता के मंदिर के नाम से भी जाना जाता है। तो दादा पोता का प्रसिद्ध मंदिर कहाँ है, वो भी हमारा कहाँ है दोस्तों, पानीपत के अंदर। और सिद्ध शिवम शनिधाम भी कहाँ है दोस्तों, हमारा पानीपत के अंदर। दोनों की बात एक ही है। अब बढ़ लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे की तरफ, कोस मीनार। शेरशाह सूरी ने महामार्ग यानी जीटी रोड का निर्माण करवाया था लगभग 1545 के लगभग दोस्तों ये निर्माण करवाया था, जो काफ़ी फेमस रहा। उसने जनता की सुविधाओं के लिए मार्ग के प्रत्येक कोस पर एक मीनार खड़ी की थी। ठीक है दोस्तों, रुकने के लिए, ठहरने के लिए एक मीनार खड़ी की थी। तो ये दोस्तों हमारी कोस मीनार, शेरशाह सूरी ने महामार्ग का निर्माण करवाया था और जनता की सुविधा के लिए मार्ग के प्रत्येक कोस पर एक एक मीनार खड़ी करवाई थी। तो दोस्तों ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है। अब बढ़ लेते हैं थोड़ा सा और आगे की तरफ।
आगे दोस्तों है हमारा ब्लू जेब पर्यटन स्थल। ब्लू जेब पर्यटन स्थल की बात करें तो दोस्तों 18 किलोमीटर दूर समालखा नगर में ब्लू जेब नामक पर्यटन स्थल जो है स्थापित है और ये बहुत अच्छा देखने योग्य पर्यटन स्थल है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों देवी तालाब शिव मंदिर की। और तालाब में दोस्तों पानी होता है तो पानीपत से हो जाएगा। तालाब में क्या होता है? पानी। और पानी से हम पानीपत। अगर हमारी मंदिर वाली वीडियो नहीं देखी है तो वो जरूर देख लें। लगभग फोर्टी प्लस मंदिर उसमें बहुत ही ट्रिक और फनी ट्रिक के साथ जो है अपलोड किए हैं, जिसका आपको आसानी के साथ एक बार वीडियो देखने से ही याद हो जाएंगे। बात कर लेते हैं दोस्तों पानीपत के तृतीय युद्ध के पश्चात मराठा सरदार मंगल रघुनाथ ने पानीपत में देवी तालाब शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। कंप्लीट नाम दोस्तों क्या है? देवी तालाब शिव मंदिर। निर्माण किसने करवाया था? मंगल रघुनाथ ने। कब? तृतीय युद्ध के पश्चात मराठा सरदार मंगल रघुनाथ ने पानीपत में देवी तालाब शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। तो दोस्तों मंदिरों के निर्माणकर्ता भी आजकल पूछे जाने लगे हैं, वो भी जरूर कवर कर लें। पानीपत के प्रमुख उद्योग की अगर दोस्तों हम बात करें तो यूरिया संयंत्र हम कर चुके हैं। यूरिया संयंत्र के दोस्तों बाद आता है पानीपत तापीय विद्युत के अंदर, जो हम अभी अभी जो है जस्ट ही कर चुके हैं, लेकिन एक्सप्लेनेशन विस्तार के साथ अगर पढ़ें तो यह पानीपत के आसन गाँव में स्थित है। इसका नाम नाम चौधरी देवीलाल विद्युत थर्मल प्लांट है। नाम इसका दोस्तों चेंज है और इसकी क्षमता अस्सी मेगावाट है। कितनी दोस्तों? अस्सी मेगावाट। उसके बाद दोस्तों हम ये रिफाइनरी भी अभी अभी जस्ट कर चुके हैं। यह देश का सबसे अत्याधुनिक सबसे बड़ा तेल का तेल कारखाना है। यह इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन कंपनी द्वारा संचालित है। बात कर ले दोस्तों दोस्तों कृत्रिम रबड़ की, जो अभी अभी दोस्तों हमने कंप्लीट किया है। उसके बाद दोस्तों आ जाता है हमारा पानीपत में हथकरघा उद्योग। हथकरघा उद्योग के लिए दोस्तों हमारा पानीपत जो है वो सबसे ज़्यादा फेमस है। पानीपत में हाथों से बनाए जाने वाला सामान काफ़ी विकसित है, जो पूरे हरियाणा में प्रसिद्ध है। दरिया व अन्य सामान दोस्तों, दरिया कंबल बहुत सारा सामान जो है यहाँ पे हाथों से तैयार किया जाता है। काफ़ी सारी छोटी छोटी यूनिट जो है यहाँ स्थापित की गई है, जो एक अद्भुत चित्रकला है। दोस्तों यहाँ से हाथों हाथों से बनाया जाने वाला सामान, जिसको जिसके कारण पानीपत को बुनकर नगरी के नाम से भी जाना जाता है। अब बढ़ लेते हैं दोस्तों थोड़ा सा और आगे की तरफ। पानीपत के जो प्रसिद्ध मंदिर मस्जिद मजार है उनसे रिलेटेड क्वेश्चन सबसे ज़्यादा एग्जाम में उठने के चांसेस रहते हैं। सबसे पहले ही बात कर लेते हैं दोस्तों इब्राहिम लोदी की कब्र। यह एक ऐतिहासिक मकबरा पानीपत के तहसील कार्यालय के निकट स्थित है। सन पंद्रह सौ छब्बीस में इब्राहिम लोदी ने बाबर के साथ युद्ध किया था, उसमें उसकी पराजय हुई और मारा गया। युद्ध स्थल पर ही इब्राहिम लोदी को दफना दिया गया था और बाद में दोस्तों उसकी वहीं पर ही कब्र बना दी थी। तो ये दोस्तों हमारा जुड़ा हुआ है इब्राहिम लोदी मकबरे से जुड़ी हुई सारी जो है नॉलेज। इस, इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं काबुली बाग मस्जिद। और काबुली बाग मस्जिद और दोस्तों इब्राहिम लोदी भी एक दूसरे से काफ़ी जो है जुड़े हुए हैं। पानीपत के निकट काबुली बाग में एक मस्जिद तथा तालाब बना हुआ है। यह बाग जो है बाबर ने पानीपत की प्रथम लड़ाई की विजय की खुशी में जो है तथा सबसे प्रिय रानी मुस मुस्मत काबुली बेगम की याद में बनवाया था। देखिए दोस्तों ये दोनों के दोनों एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, यानी युद्ध से जुड़े हुए हैं। यहाँ दोस्तों इब्राहिम लोदी जो है मारा गया था, उसको वहीं पर दफना दिया गया था, जिसके कारण उसका इब्राहिम लोदी की कब्र वहाँ से या इब्राहिम लोदी का मकबरा से रिलेटेड क्वेश्चन जो है उठ सकते हैं। उसके बाद दोस्तों काबुली बाग मस्जिद हो जाती है। बात कर लेते हैं दोस्तों हाफिज जमाला का मकबरा। यह मकबरा दोस्तों बू अली कलंदर के माता पिता का मकबरा है। कौन सा दोस्तों? हाफिज जमाला का मकबरा। आगे दोस्तों है हमारा जामा मस्जिद। और दोस्तों इस नगर की मुख्य मस्जिद को जामा मस्जिद कहते हैं। यह नगर मध्य और नगर के सबसे बड़ी है। ये दोस्तों हमें नहीं करने की जरूरत है, क्योंकि जामा मस्जिद से रिलेटेड क्वेश्चन इसमें से पानीपत में से नहीं उठेगा, क्योंकि इसके अलावा दोस्तों हमारे जो इब्राहिम लोदी की जो है कब्र है, मकबरा है, मज़ार है, इसके अलावा दोस्तों हमारा सलारगंज गेट है, उनमें से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाने के चांसेज है, या काबुली बाग में से। मुकर्रब खान का मकबरा, मुकर्रब खान का मकबरा जिसका वास्तविक नाम शेख हसन था, मुकर्रब खान जहांगीर के समय में प्रसिद्ध हकीम थे। आगे दोस्तों है हमारा हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन का मकबरा। यह पानीपत के प्रथम संत हुए थे जो बू अली कलंदर शाह के समकालीन थे और शेख अलीमुद्दीन साबिर के अनुयायी थे। दोस्तों अगर मकबरे मस्जिद मजार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाए और वहां आप कंफ्यूज हो जाए और आपको पता ना चले तो दोस्तों डायरेक्ट आप पानीपत ऑप्शन भर के वहां पे आ जाएगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा मकबरे मस्जिद मजार जो है वो कहाँ पर स्थित है, पानीपत के अंदर स्थित है। तो वहाँ में कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। अगर आपको नहीं आता है तो ऑप्शन आप टिक करके आ सकते हो। इसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं बू अली बू अली शाह कलंदर दरगाह की। हरियाणा में चिश्ती संप्रदाय की स्थापना शेख फरीद ने की थी और बू अली शाह कलंदर की भी चिश्ती संप्रदाय के प्रमुख सूफी संत थे। पानीपत में स्थित बू अली शाह कलंदर की दरगाह शिल्पकला का एक उत्कृष्ट नमूना है। तो दोस्तों यहाँ से भी क्वेश्चन उठे जाने के ज़्यादा चांसेस रहते हैं। ये दोस्तों हमारा अगला जो टॉपिक है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पे आप ले सकते हो, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन तो लाजमी अगर पानीपत से जुड़े हुए पूछे जाते हैं तो वो सबसे ज़्यादा आते हैं। अल्ताफ हुसैन हाली दोस्तों कब्र। अल्ताफ हुसैन हाली उर्दू, फारसी, अरबी व अंग्रेजी के अच्छे ज्ञाता थे। उन्होंने शिक्षा के प्रसार के लिए कई हजार रुपए इकट्ठे करके एक पुस्तकालय बनवाया। वह बाद में एक छोटा सा स्कूल शुरू करने में जुट गए, जो बाद में हाली हाली हाई स्कूल के नाम से भी प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ये हाली हाई स्कूल प्रसिद्ध किस जिले में है, या अल्ताफ हुसैन हाली का जन्म स्थान कहाँ है, या अल्ताफ हुसैन हाली की कब्र कहाँ है, तो सारे के सारे ऑप्शन का राइट ऑप्शन हमारा हो जाएगा पानीपत दोस्तों। अब बढ़ लेते हैं थोड़ा सा और आगे की तरफ। आगे दोस्तों है हमारा सैयद रोशन अली शाह साहिब की दरगाह। तो सैयद रोशन अली शाह साहिब की दरगाह दोस्तों भाईचारे की एक मिसाल है। यहाँ हर धर्म के लोग भाईचारे के लिए दुआ करने पहुंचते हैं। तो दोस्तों आगे है हमारा हजरत शेख जलालुद्दीन की दरगाह। इसके अलावा दोस्तों हमारा जो शेख जमालुद्दीन पानीपत के प्रमुख सूफी संत हुए हैं और यह बू अली कलंदर के समकालीन थे। बात कर लेते हैं दोस्तों यहाँ के जो महान व्यक्तित्व है उनके बारे में। तो सबसे पहले आ जाते हैं संत बू अली शाह कलंदर की जो जन्मस्थली है वो पानीपत में मानी जाती है। उर्दू शायर दोस्तों अल्ताफ हुसैन अली जो एग्जाम्स के अंदर सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहीं से उठते हैं। इनाम अली कलंदर दो एक दोस्तों स्वतंत्रता सेनानी थे, इनसे भी क्वेश्चन कई बार पूछे जा चुके हैं। सूफी कवि मोहम्मद अफजल दोस्तों जो इनके कवि थे उनसे रिलेटेड भी, और मोहित अहलाद दोस्तों अभिनेता से जुड़े हुए क्वेश्चन भी जो है एग्जाम में रिपीट होते रहते हैं। राज तिलक जो जय जयसबीर पहलवान दोस्तों, इसके अलावा दरिया सिंह मलिक चंद्रावल फिल्म में दोस्तों खुंडा का जिन्होंने रोल किया था, और दोस्तों आचार्य देवर जो हिमाचल प्रदेश में राज्यपाल भी रहे थे वो भी दोस्तों पानीपत से जुड़े हुए हैं। नीरज चोपड़ा दोस्तों हमारे पानीपत से हैं, और लास्ट दोस्तों है हमारा महेश दत्त शर्मा, इनका संबंध भी दोस्तों कहीं ना कहीं पानीपत से जुड़ा हुआ है। दोस्तों कुछ अन्य जानकारियों की तरफ हम बढ़ लेते हैं।
जो हमारी पानीपत के अंदर जो काफ़ी प्रसिद्ध है। तो दोस्तों प्रथम ऊर्जा पार्क की स्थापना नौलखा गांव के अंदर की गई थी, जो सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है। उसके बाद दोस्तों ऊनी उद्योग के लिए पानीपत जो है हमारा काफ़ी प्रसिद्ध है। कंटेनर उद्योग के लिए भी दोस्तों हमारा पानीपत जो है रेवाड़ी के बाद प्रसिद्ध है। इसके अलावा दोस्तों हरियाणा का पहला आचार्य कुलम भी यहाँ खोला गया था। कौन से गाँव में? डीका डला गाँव में। आध्यात्मिक संग्रहालय दोस्तों यहाँ प्रसिद्ध है, जो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। प्रजापति दोस्तों ब्रह्म ईश्वरीय विश्वविद्यालय भी दोस्तों यहाँ स्थापित किया गया है। सर्वाधिक बासमती चावल का दोस्तों निर्यात जो है कैथल से किया जाता है, सॉरी पानीपत से किया जाता है। इसके अलावा दोस्तों प्रसिद्ध अचार फैक्ट्रियां जो काफ़ी प्रसिद्ध है। अन्नपूर्ण वस्त्र अनाज बैंक दोस्तों हमारा जो है पानीपत के अंदर काफ़ी प्रसिद्ध है। फौजियों के लिए दोस्तों 75% कंबल का जो है योगदान देता है वो अकेला पानीपत देता है। इसके अलावा दोस्तों स्काईलार्क की स्थापना उन्नीस सौ छिहत्तर के अंदर पानीपत के अंदर की गई थी। शिवाजी स्टेडियम दोस्तों यहाँ का काफ़ी प्रसिद्ध है। टूरिज्म डिपार्टमेंट क्षेत्र भी यहीं पर है। और दोस्तों इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन, ऑयल से रिलेटेड दोस्तों कोई भी क्वेश्चन आए तो आप वहाँ पानीपत जो है ऑप्शन ठीक करके आ सकते हो। इसके अलावा दोस्तों हम बात कर लेते हैं हमारे कैप्टिव विद्युत संयंत्र की और किसान यूरिया खाद की और ब्लू जे पर्यटन स्थल की, जो लगभग 20 किलोमीटर दूर पर स्थित है। तो ये थे दोस्तों हमारी पानीपत की कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ। इसके अलावा दोस्तों हमारा पानीपत से जुड़े हुए और भी क्वेश्चन जो है छोटे मोटे रह जाते हैं, जैसे कि कुछ छोटी मोटी दरगाह जो है वो रह जाती है, जैसे हजरत ख्वाजा शमसुद्दीन का मकबरा, संत मीर शाह की मज़ार, ख्वाजा अस्ताब हुसैन जो हाली की दरगाह, कालाम प्रसिद्ध स्थल, इब्राहिम लोदी का मकबरा या कब्र दोस्तों, हाली की दरगाह, हाली की कब्र, ये सभी के सभी दोस्तों हमारे कहाँ हैं, पानीपत के अंदर स्थित है। दोस्तों मुकर्रब खान का मकबरा भी काफ़ी प्रसिद्ध है और हमारा जो कबीरपुर ओलिया हजरत की शेख दरगाह है वो भी दोस्तों हमारे कहाँ है, पानीपत के अंदर है। तो दोस्तों ये बहुत सारी जानकारियाँ जो जुड़ी हुई थी पानीपत से, लगभग नाइन्टी नाइन परसेंट जो है हमने कवर कर दिया है। अगर दोस्तों इससे रिलेटेड कोई पॉइंट छूट गया है तो वो आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा ताकि सबका कवर हो सके। तो ये वीडियो को दोस्तों एक छोटा सा लाइक जरूर कर दीजिए और दोस्तों आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो के अपडेट आप तक पहुंचते रहे। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हरियाणा, जय भारत।